नमस्कार दोस्तों, इस समय हम हैं एसएससी की Official website पर और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली पुलिस में निकली कांस्टेबल की वैकेंसीज के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, आप सबसे ऊपर देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन है ये दिल्ली पुलिस की तरफ से एसएससी की Official website पर दोस्तों आज ही मतलब 1 अगस्त 2020 को दोस्तों अपडेट की गई है। तो ये वीडियो में क्या है दोस्तों, यहाँ पर 5648 पदों पर दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल के मेल और फीमेल के पदों पर दोस्तों वैकेंसीज निकली हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा दिल्ली पुलिस की ये जो कांस्टेबल की भर्ती निकली है इसके बारे में पूरी डिटेल ए टू जेड। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर हमारी वीडियो ये आपको पसंद आती है तो इसको एक बार शेयर करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये जो नोटिस है इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। Notice of examination for constable executive male and female in Delhi police examination 2020। तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं और ये नोटिस जो है हमने डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। अभी दोस्तों हम इसके लिए जूम कर लेते हैं जिससे आपके लिए ये नोटिस जो है वो बिल्कुल अच्छे से दिखाई देने लगे। तो इसको हमने जूम कर लिया है दोस्तों, आप देख सकते हैं government of India staff selection commission, ठीक है। 1 अगस्त के लिए ये नोटिस दो है दोस्तों यहाँ पे अपलोड किया गया है एसएससी की Official website पर। तो नोटिस है दोस्तों constable executive male and female in Delhi police examination 2020, ठीक है। डेट फॉर, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई हैं जिनके बारे में मैं आपके लिए बताऊंगा। तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई हैं, ये पूरी की पूरी मैं आपको पढ़ के बताने वाला हूँ। तो date for submission of online application 1 अगस्त 2020 से 7 सितंबर 2020 तक आप अपना जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कर सकते हो। उसके बाद में last date and time for receipt of online application 7 सितंबर 2020 ग्यारह बज के तीस मिनट तक जो है आप अपने 7 सितंबर 2020 के लिए आपका जो है लास्ट टाइम होगा एप्लीकेशन ऑनलाइन फिलअप करने का, ठीक है। तो ये है दोस्तों आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट और क्लोजिंग की डेट। तो आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में आपको पद के, हाइट के और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि आप इस भर्ती में इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, मतलब ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया भर्ती है, तो आप इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों date of computer based examination 27 नवंबर 2020 से 14 दिसंबर 2020 के बीच में आपका जो है computer based examination CBE conduct कराया जाएगा। और इसके लिए दोस्तों इंडिया में बहुत सारे सेंटर्स बनाए गए हैं, वो भी मैं आपके लिए आगे की वीडियो में बताऊंगा कि आपके जो सेंटर्स होंगे वो कहाँ कहाँ पर बनाए गए हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं the staff selection commission will conduct an open, चलो इसको मैं छोड़ देता हूँ, आपको बाद में बताऊंगा, पहले मेन मेन पॉइंट्स पे हम नज़र डाल लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर सबसे जो ज़रूरी चीज़ होती है उस पर हम आपको बताते हैं। नंबर दो पे देखेंगे आप, यहाँ पर पे स्केल जो है बहुत अच्छा दिया गया है। पे लेवल थ्री से आपकी स्टार्टिंग होगी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये, ठीक है, ये आपकी बेसिक पे होगी। इसके बाद में आपके जो अलाउंसेस वगैरह लगते हैं वो इसके ऊपर जाएंगे, तो आपकी पेमेंट जो है वो बहुत अच्छी होने वाली है। नंबर तीन पे दोस्तों आप देखेंगे वैकेंसीज की डिटेल दी गई है, तो कौन सी कास्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं ये पूरी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों नेम ऑफ पोस्ट है आपकी कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव मेल। तो कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव मेल के लिए जनरल के लिए दोस्तों सोलह सौ इक्यासी पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सौ तैंतालीस पोस्ट हैं, ओबीसी के लिए छः सौ बासठ, एससी के लिए पाँच सौ नब्बे, एसटी के लिए एक सौ सत्तावन और टोटल हैं चौंतीस सौ तैंतीस post. Constable executive male ex serviceman, ठीक है, इनके लिए दोस्तों जो हैं वो चौरानवे पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए उन्नीस। ये जो पोस्ट हैं पूरी दी गई हैं इनके लिए। आपके लिए मैं इस नोटिफिकेशन का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से जाकर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करें, क्योंकि दोस्तों ये नोटिफिकेशन जो है वो पचास पेज की है। अगर मैं आपको पूरी पढ़ के बताऊंगा एक एक पॉइंट तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए मैं इस वीडियो में केवल मेन मेन पॉइंट्स पर नज़र डालूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपको बताएंगे भी केवल टोटल वैकेंसीज। तो टोटल वैकेंसीज को आप देख सकते हैं, जो आपकी टोटल वैकेंसीज दी गई हैं वो हैं आपकी पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस, ठीक है। तो पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस वैकेंसीज निकली हैं दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल के लिए, जिसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और अप्लाई जो है दोस्तों वो एक अगस्त यानी कि आज से स्टार्ट हो चुके हैं। उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पर पीईटी और यहाँ पर आपका जो फिजिकल, मेडिकल और आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या क्या ज़रूरत है, इनके बारे में हम आपको पूरा इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम आपको दिखा देते हैं कि ये ऑल इंडिया भर्ती है, ठीक है। ये देख सकते हैं nationality oblique citizenship candidate must be citizen of India. तो इसका मतलब ये है कि ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया भर्ती है, मतलब आप इंडिया के सिटीजन होने चाहिए, आप किस स्टेट से हैं ये मैटर नहीं करता है। उसके बाद में आपकी एज लिमिट है दोस्तों अट्ठारह से पच्चीस साल। तो अगर आप अट्ठारह साल से पच्चीस साल के बीच में हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो दो जुलाई उन्नीस सौ पचानवे से एक जुलाई दो हज़ार दो के बीच में होना अनिवार्य है। अगर आपकी date of birth in dates के बीच में है तो आपकी एज अठारह से पच्चीस साल है और आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपकी जो एज है दोस्तों वो काउंट की जाएगी अठारह से पच्चीस साल एक जुलाई दो हज़ार बीस के लिए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ एज में रिलैक्सेशन भी दिया गया है। तो जो गवर्नमेंट रूल है जिससे एस सी एस टी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन, ओ बी सी के लिए तीन साल, और अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आपके लिए पाँच साल का, और आप मतलब नेशनल लेवल के स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आपके लिए दस साल का जो है वो यहाँ पर एज का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है।
उसके बाद में दोस्तों काफ़ी सारे हैं ये departmental candidates of Delhi police, इनको 40 साल तक है। Departmental candidate of Delhi police OBC, ठीक है, इनको 43 साल तक। इसी तरह से इसमें बहुत सारे एनेक्जर 1 2 3 करके काफ़ी एनेक्जर्स दिए गए हैं, तो आप इसको पढ़ लेना अच्छी तरह से। फिर भी अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक मेन पॉइंट और भी है जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ये है दोस्तों son and daughter of serving oblique retired और deceased Delhi police personnel multitasking staff of Delhi police. तो अगर आपके पापा या मम्मी दिल्ली पुलिस में एमटीएस या फिर दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल या फिर किसी भी पद पर कार्यरत हैं या फिर रिटायर हो चुके हैं, तो आपके जो बच्चे हैं मतलब उनके लिए 29 साल तक ये भर्ती देख सकते हैं। मतलब उनके लिए काफ़ी ज़्यादा एज रिलैक्सेशन दी जा रही है। 25 साल से यहाँ पर 29 साल तक उनके लिए 4 साल एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पर आपके फिजिकल की। तो फिजिकल की बात कर लेते हैं, यहाँ पर हम आगे चलते हैं वीडियो में। ये पूरी वैकेंसी जो है डिटेल है दोस्तों 50 पेज में है, इसलिए मैं आपको केवल मेन मेन पॉइंट्स ही बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अभी एनसीसी सर्टिफिकेट्स की। तो दिल्ली पुलिस में दोस्तों एक ऐसी ओनली पुलिस है, किसी भी स्टेट की पुलिस में एनसीसी के लिए कोई भी मार्क्स नहीं दिए जाता है, लेकिन दोस्तों दिल्ली पुलिस में यहाँ पर जो है आपको मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आपके पास में एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो आपके लिए 5 मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आपके पास में बी सर्टिफिकेट है तो आपको 3 मार्क्स, और अगर आपके पास में एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है तो आपके लिए 2 मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये भी बहुत मेन पॉइंट है दोस्तों, एनसीसी अगर आपके पास में है तो आप इस भर्ती में अप्लाई करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बोनस मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, इंसेंटिव मार्क्स इनके लिए बोलते हैं। तो ये आपके दोस्तों एग्जामिनेशन सेंटर है, अगर आपको पढ़ना है तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं, नहीं तो मैं एक वीडियो और बना दूंगा जिसमें इस एग्जामिनेशन सेंटर और फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है पूरा मैं आपके लिए बता दूंगा। ये आपका दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम का जो पैटर्न है वो होगा, सिलेबस, इसके बारे में भी मैं आपके लिए अगली वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे अभी, यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों फिजिकल की। तो ये फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा ओनली मेल के लिए। तो यहाँ पर मेल के लिए दोस्तों जिनकी एज 30 साल तक है उनको 6 मिनट में 1600 मीटर की रेस करनी होगी, लॉन्ग जंप 14 फीट और हाई जंप 3.9 फीट, ठीक है। उसके बाद में अबव 30 टू अबव 40 ईयर्स जो होंगे उनके लिए 1600 मीटर की रनिंग 7 मिनट में करनी होगी, 13 फीट लॉन्ग जंप होगी और 3.6 फीट हाई जंप होगी। और जिनकी एज 40 साल से ऊपर है उनको 8 मिनट मिलेंगे और 12 फीट की लॉन्ग जंप और तीन पॉइंट तीन तीन फीट की हाई जंप होगी। यहाँ पर एज वाइज दिया गया है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारी रिलैक्सेशन मिल रहे हैं एज के, तो सभी एज के एक जैसा फिजिकल नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे जो एज वाइज है वो इसके लिए यहाँ पर आपको बताया गया है।
ठीक है। उसके बाद में दोस्तों नीचे चलते हैं, यहाँ पर हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर होगी, चेस्ट आपका 80 से पचासी सेंटीमीटर होगा। और यहाँ पर अभी बात करते हैं हम फीमेल की, तो फीमेल की दोस्तों एज वाइज इनकी भी जो है वो फिजिकल होगा। अगर आप 30 साल तक है आपकी एज तो आपके लिए 1600 मीटर की रनिंग पास करने के लिए 8 मिनट मिलेंगे। लॉन्ग जंप आपकी 10 फीट होगी और हाई जंप आपकी 3 फीट होगी। अगर आपकी एज 30 साल से 40 साल के बीच में है तो आपको 9 मिनट मिलेंगे 1600 मीटर की रनिंग पास करने के लिए। 9 फीट आपकी हाई लॉन्ग जंप होगी और 2.9 फुट आपकी हाई जंप होगी, ठीक है। अगर आपकी एज 40 साल से ऊपर है तो आपको 10 मिनट मिलेंगे 1600 मीटर की रनिंग पूरी करने के लिए। 8 फीट आपकी लॉन्ग जंप होगी और 2.6 फीट आपकी हाई जंप होगी। तो दोस्तों ये थे कुछ मेन मेन पॉइंट्स जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बताए। तो वीडियो बहुत ही लंबी हो चुकी है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों अगली वीडियो भी मेरी आने वाली है इसी के ऊपर, जिसमें मैं आपके लिए इस भर्ती के बारे में डिटेल में और ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो फीमेल की हाइट होगी वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर।